नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नियो वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप सभी के लिए गुड न्यूज है और आज के ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एयर इंडिया की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की अपडेट लेकर आए हैं जो कि बिना एग्जाम के सीधी भर्ती है। सो फ्रेंड्स एयर इंडिया की इस वैकेंसी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट बात की आपको अप्लाई कैसे करना है, ये सारी जानकारी आपको डिटेल्स में देंगे, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी के साथ में। सो फ्रेंड्स वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। दोस्तों अगर आप एयरलाइंस में जॉब करना चाहते हैं, देश विदेश घूमना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है क्योंकि एयर इंडिया जो है एक अंडरटेकिंग गवर्नमेंट जॉब है, तो यहां पर आप सभी के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से शिकायत भी रहती है क्योंकि आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा क्योंकि लाइक करने से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और इसी प्रकार आप सभी के लिए नई वैकेंसी की अपडेट लेकर आते हैं। और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी के लिए फ्रेंड्स आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे इस लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट जॉब्स के बारे में जो कि निकाली जा रही है एयर इंडिया की तरफ से। और फ्रेंड्स अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों को भी इस वैकेंसी के बारे में पता चले और वो भी अप्लाई कर सकें। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एयर इंडिया की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। सो फ्रेंड्स एयर इंडिया जो है एक एयरलाइंस कंपनी है जो कि सरकार के अंडरटेकिंग कंपनी है। तो यहां पर आप ये मान सकते हैं कि अगर आपको ये जॉब मिलती है तो आपको ये गवर्नमेंट जॉब मिलेगी क्योंकि यहां पर जो भी बेनिफिट्स आपको मिलते हैं जैसा कि आपकी सैलरी, अदर अलाउंस, जो भी आपको यहां पर फैसिलिटीज भी मिलती है वो सभी आपको सरकार के नियम अनुसार मिलती है। तो ये एक गवर्नमेंट जॉब हो सकती है। और फ्रेंड्स यहां पर आपको बता दें कि ये जो वैकेंसी है बिल्कुल सीधी भर्ती है, यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, बिना एग्जाम के सीधी भर्ती है और यहां पर आपसे एप्लीकेशन फीस भी नहीं ली जाएगी। और फ्रेंड्स इस वैकेंसी की जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है 1 जून 2021। तो 1 जून 2021 से पहले आज ही अप्लाई कर लीजिएगा। सैलरी आपको काफी अच्छी मिल रही है, काफी हैंडसम आपको सैलरी मिलेगी, 50,000 जो है आप पर मंथ सैलरी पा सकते हैं। तो यहां पर आपको पचास हजार रुपए महीना आपको सैलरी भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है। तो चलिए फ्रेंड्स सीधा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं जहां पर हम आपको आज के इस वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में डिटेल्स में जानकारी देंगे। सो फ्रेंड्स अगर आप 10वीं क्लास से लेकर के 12वीं क्लास या ग्रेजुएट पास या फिर आईटीआई डिप्लोमा डिग्री पास है तो इस जॉब के अलावा और भी बम्पर भर्तियां आ चुकी है जो कि फ्रेंड्स रेलवे में, एसएससी में, बैंक में, पुलिस में, आर्मी में, इन सभी सरकारी विभागों में बम्पर भर्तियां आ चुकी है जिनकी सभी जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर tips viral buzz dot X Y Z पर। तो फ्रेंड्स आज ही गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z. जैसे फ्रेंड्स आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, साथ ही साथ आपको बताएंगे कि आपको अप्लाई कैसे करना है नोटिफिकेशन के माध्यम से। तो सीधा हम आ चुके हैं फ्रेंड्स हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Air India Air Transport Services Limited में आई लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। जैसा कि फ्रेंड्स आप यहां पर देख सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट पे ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो थ्री टाइप्स ऑफ वैकेंसीज यहां पर रिलीज की गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है यहां पर आप देख सकते हैं और यहां पर जो फर्स्ट नंबर की वैकेंसी है वो है मैनेजर की, सेकंड नंबर की पोस्ट है ऑफिसर की, थर्ड नंबर की पोस्ट है असिस्टेंट की। अप्लाई केवल आपको फ्रेंड्स ऑनलाइन ही करना होगा, वो भी ईमेल आईडी के माध्यम से। तो अगर आपके मोबाइल में ईमेल आईडी है आपका खुद का, तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं दो मिनट के अंदर। ठीक है, आपको बताएंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सिलेक्शन प्रोसेस में फ्रेंड्स आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, आपका स्क्रीनिंग होगा या फिर आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। सैलरी की बात करते हैं तो इक्कीस हजार तीन सौ से पचास हजार रुपए पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। वहीं फ्रेंड्स एज लिमिट जो है मैक्सिमम तैंतीस साल तक है। अगर आपकी भी एज है मैक्सिमम तैंतीस साल तक तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं फ्रेंड्स मैं आपको इस वैकेंसी के लिए जो एप्लीकेशन फीस मांगी जा रही है उसके बारे में कुछ क्लियर करना चाहता हूं। जैसा कि मैंने आपको थंबनेल में बताया था कि यहां पर आपसे एप्लीकेशन फीस नहीं ली जा रही है, बट लेकिन दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि अगर आप यहां पर अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करते समय आपसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। आपसे केवल जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट से पांच सौ रुपए की एप्लीकेशन फीस ली जाएगी, लेकिन वो भी कब, जब आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं। तो अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं तभी आपको पेमेंट करना है, उससे पहले आपको पेमेंट नहीं करना है। यानी कि अप्लाई करते समय आपको कोई भी चार्जेस पे नहीं करना है किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को, ना ही जनरल ओबीसी के, ना ही एससी एसटी के। तो यहां पर वैसे भी एससी एसटी वाले कैंडिडेट से कोई भी चार्जेस नहीं लिया जा रहा है, ना तो शॉर्ट लिस्ट से पहले ना ही आफ्टर। ठीक है, तो यहां पर किसी को भी पेमेंट नहीं करना है। और पेमेंट जो है जनरल ओबीसी के कैंडिडेट्स को शॉर्ट लिस्टेड होने पर करना है, वो भी डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा। ठीक है, अब बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है इस वैकेंसी के लिए। सो फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं पर्टिकुलर एक एक पोस्ट वाइज हमारी वेबसाइट पर आपको क्वालिफिकेशन के बारे में डिटेल्स में जानकारी दे रखी है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैनेजर के लिए क्वालिफिकेशन क्या है, ऑफिसर के लिए क्या है और असिस्टेंट के लिए क्या है। फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि फ्रेंड्स अगर आप एनी ग्रेजुएट पास है, मान लीजिए अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है आर्ट्स में, कॉमर्स में, साइंस में, इसमें या फिर बी बीटेक में, तो आप सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो वैकेंसी है एनी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। इसके अलावा अगर आपके पास में कोई भी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन है, मान लीजिए अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट पास भी हैं या फिर एमबीए पास है या सीए पास है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी फिर भी अधिक जानकारी के लिए आप जो है हमारी वेबसाइट पर आ जाइए, यहां पर आपको डिटेल्स में जानकारी मिल जाएगी। वहीं फ्रेंड्स आपको बता दें आवेदन कब से कब तक चलेंगे, तो बीस मई से लेकर के एक जून तक इसके आवेदन चलेंगे। वो भी आपको ईमेल आईडी से अप्लाई करना होगा, कैसे वो हम आपको बताते हैं। सो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट लिंक्स में आपको मिलेगा नोटिफिकेशन के साथ में एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक, यहां पर आपको क्लिक करना है, आप सीधा नए पेज पर आ जाएंगे। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम सीधा नोटिफिकेशन में आ चुके हैं। यहां पर आप देख सकते हैं ऊपर पूरी जानकारी दे रखी है कि कौन कौन सी पोस्ट है, स्टेशन क्या रहेंगे और यहां पर नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, सैलरी आपको कितनी मिलेगी। तो यहां पर आप देख सकते हैं जॉब लोकेशन जो है मुंबई की है, दिल्ली की है, कोलकाता की है, चेन्नई की है, यानी कि ऑल ओवर इंडिया में जो भी बड़े बड़े इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उनमें आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि पोस्ट वाइज सारी डिटेल्स में जानकारी है, क्वालिफिकेशन क्या होगी, अपर एज लिमिट क्या है, सैलरी आपको कितनी मिलेगी, ये सारी जानकारी यहां पर दी गई है। और नीचे आप जाएंगे तो फ्रेंड्स आपको यहां पर पता चलेगा कि यहां पर सिलेक्शन प्रोसेस में क्या होने वाला है। तो स्क्रीनिंग और पर्सनल इंटरव्यू के बारे में जानकारी है। वहीं फ्रेंड्स यहां पर ईमेल आईडी भी दिया गया है, आप जैसा कि देख सकते हैं ये वो ईमेल आईडी है जिस पर आपको फॉर्म भर के सबमिट करना है। एक जून से पहले आपको फॉर्म सबमिट करना है। तो आप जो है ईमेल आईडी यहां पर भी चेकआउट कर सकते हैं, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर हमने मेंशन भी कर रखा है। सो फ्रेंड्स यहां पर आपको नोटिफिकेशन में चेकआउट कर लेना है, इस ईमेल आईडी पर ही आपको फॉर्म सबमिट करना है। How to apply के सेक्शन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, सारी जानकारी यहां पर दी गई है। तो नीचे आप जाएंगे तो फ्रेंड्स आपको मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म, इसको आपको डाउनलोड करना है, प्रिंट आउट करना है, भरना है। पूरा भरने के बाद फिर से इसको स्कैन करना है और बताए हुए ईमेल आईडी पर आपको सबमिट कर देना है। सो फ्रेंड्स यहां पर एड्रेस भी है, फोटो आपको लगानी है। यहां पर आप पोजीशन कौन से स्टेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, वो यहां पर आपको फिल करना है। जैसा कि यहां पर पोस्ट का नाम लिखना है, स्टेशन का नाम लिखना है, आपका पूरा नाम लिखना है, पिताजी का नाम, फिर डेट ऑफ बर्थ लिखना है, फिर place of state of birth. तो यहां पर आपको आपका जो जहां पर जिस राज्य में आपका जन्म हुआ है, जिस स्टेट में, जिस डिस्ट्रिक्ट में, वो आपको मेंशन करना है। आपका पूरा एड्रेस मेंशन करना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस क्या है आपकी वो देनी है, नेशनलिटी क्या है, रिलीजन क्या है, मदर टंग क्या है, पैन कार्ड नंबर और आधार नंबर आपको देना है। और उसके बाद में आपकी कैटेगरी क्या है वो सेलेक्ट करना है। बाकी सभी जानकारी आपको फिल करनी है। साथ ही साथ आपकी जो मिनिमम से मैक्सिमम क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर देनी है। और लैंग्वेज में आपके पास में कौन सी प्रोफिशिएंसी है, कौन सी भाषा आप जानते हैं वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लगाना चाहते हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर दी गई है, उसके आगे आपको टिक मार्क करना है। तो ये सारी जानकारी आपको देनी होगी, उसके बाद आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं। बट फिर भी अगर आपके फ्रेंड्स मन में कोई भी सवाल या शंका है इन वैकेंसी के रिगार्डिंग तो कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आपके जो भी सवाल है आप टाइप कर दीजिए, हम आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.